नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप लोग का स्वागत है। दोस्तों, आज जो पौधा आपको इस वीडियो में दिखाएंगे, यह पौधा बहुत ही खास है और बहुत ही दिव्य औषधि के रूप में इसका प्रयोग होता है। साथ साथ दोस्तों, इसको खाने के रूप में भी प्रयोग किया जाता है, जैसे कि भाजी बना करके, साग बना करके इसका प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों, ये पौधे को आप देख लीजिए और पहचान लीजिए। बहुत सारे लोग इसको जानते भी होंगे, पहचानते भी होंगे, क्योंकि यह पौधा हर जगह मिलता है। पूरे भारतवर्ष में, चाहे गांव हो या शहर हो, हर जगह यह पौधा आसानी से मिल जाता है। दोस्तों, यह खरपतवार की तरह उगता है, अपने आप उगने वाला पौधा है। और दोस्तों, इसको, इसमें ये जो आप पौधा देख रहे हैं ना, यह चौलाई के नाम से जाना जाता है। एक चौलाई होता है जो कि साग और भाजी के रूप में हम लोग इसको खाने में प्रयोग करते हैं। एक ये होता है जंगली चौलाई। जी हाँ दोस्तों, जंगली चौलाई जो आप जो वीडियो में देख रहे हैं, यह जंगली चौलाई है। दोस्तों, दोनों में अंतर क्या होता है? जो देसी चौलाई होता है, जो हम लोग साग के रूप में प्रयोग करते हैं, उसमें कांटे नहीं होते हैं। जी हाँ दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा, इसमें कांटे नहीं होते। और ये जो जंगली चौलाई होते हैं ना, इसमें कांटे होते हैं, हर ज्वाइंट पे कांटे होते हैं और वो भी हार्ड होता है। तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे जंगली चौलाई के पौधे के बारे में, जो कि औषधि के रूप में इसका प्रयोग होता है। बहुत सारे विटामिन मिनरल्स इसमें मौजूद होते हैं, जिसकी वजह से हमारे शरीर को अंदर से स्ट्रांग बनाता है। तो दोस्तों, चलिए दोस्तों, इसी वीडियो में हम बात करते हैं जंगली चौलाई के कुछ फ़ायदे के बारे में। दोस्तों चलिए इसके फ़ायदे जान लेते हैं। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा, खास करके बूढ़े लोग में, जो हड्डियों से कट-कट की आवाज़ आती है। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आज के समय में यंग लड़का हो या लड़की हो, सबके हड्डी में ज्वाइंट में जो होते हैं ना, जब उठेंगे बैठेंगे ना, तो हड्डी का कट-कट की आवाज़ आता है। जी हाँ दोस्तों, वो उसका रीज़न जानते हैं क्या होता है? हड्डी हमारी जो जो जोड़ों पे जो हड्डी होते हैं ना, उसमें कार्टिलेज होता है, जो कि वह घिस जाता है और कम हो जाता है, जिसकी वजह से हड्डी में रग घर्षण पैदा होने लगता है, जिसकी वजह से यह आवाज़ आता है, कट-कट की आवाज़ होता है। तो दोस्तों, यही चलकर आगे चल कर के गठिया का रूप ले लेता है, बहुत सारी बीमारी को पैदा कर देता है, जो कि चलने फिरने में बहुत ही तकलीफ होता है। तो दोस्तों, उसको दूर करने के लिए कभी-कभी तो दोस्तों बहुत बड़ा हादसा हो जाता है, जिसके वजह से हड्डी टूट जाता है। जी हाँ दोस्तों, कभी जैसे आप चलते फिरते कहीं एक्सीडेंट हो जाने के वजह से या किसी भी वजह से, गिरने की वजह से, चोट लगने की वजह से हड्डी fracture हो जाता है, मतलब टूट जाता है। दोस्तों, हड्डी को टूट तो जाता है, उसको जोड़ने के लिए यह जो जंगली चौलाई है ना, बहुत अच्छा काम करता है। दोस्तों, वह अगर हड्डी टूट गया है तो पहले दिन से ही इसका असर दिखना शुरू हो जाता है और यह हड्डियों को ज्वाइंट में बहुत ही सहायक होता है, क्योंकि इसमें बहुत सारे कैल्शियम होते हैं, जिसकी वजह से हड्डी को आसानी से जोड़ा जाता है। दोस्तों, जो मेरे हाथ में देख रहे हैं ना, इसका एक खुराक से टूटी हुई हड्डी जुड़ने लगते हैं। तो दोस्तों इसको कैसे प्रयोग करना है मैं वो बताऊंगा और ध्यान से सुनिएगा। बहुत अच्छा दोस्तों जानकारी है, बहुत ही दिव्य जानकारी है। आप इसको एक बार दे जान लें और इसका प्रयोग करें, बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। दोस्तों आयुर्वेद में बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटी होते हैं जिसके बारे में हमें ना पता नहीं होता है, हमारे आसपास ही होते हैं, लेकिन दोस्तों नहीं नॉलेज होने की वजह से हम उसका फ़ायदा नहीं लेते हैं और डॉक्टर से पास चले जाते हैं, बहुत सारे केमिकल युक्त दवाई देते हैं, बहुत सारे उसका जांच लिख देते हैं, जिसकी वजह से बहुत सारी खर्च करना पड़ता है। तो दोस्तों हड्डी टूटने के बाद आप डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं, लेकिन दोस्तों आप अगर किसी का हड्डी टूट गया है दोस्तों तो आप क्या करें, सबसे पहले तो डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं और डॉक्टर के पास जा कर के पहले हड्डी को अगर टूट गया है तो दोनों अलग-अलग अपने जगह से खिसक जाते हैं, जिसके वजह से वह बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो सबसे पहले डॉक्टर से उसको सही जगह पे ले आएँ और इसके बाद प्लास्टर भी करवा लें, क्योंकि हड्डी जुड़ने का जो प्रोसेस होता है ना दोस्तों, कम से कम एक से डेढ़ महीना लगता है हड्डी को जुड़ने में। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि आप चौलाई खाएंगे, चौलाई के साग खाएंगे तो हड्डी तुरंत जुड़ जाएगा, लेकिन दोस्तों काम बहुत तेज़ी से होने लगता है, जुड़ने का जो प्रोसेस होता है ना बहुत तेज़ी से होने लगता है। तो दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना है, डॉक्टर के पास जाएं और इसके बाद रात में इसकी इसका जो है ना, अगर ऐसा है तो आप इसका सेवन कैसे करेंगे। सेवन करने के कई प्रोसेस होते हैं दोस्तों। एक तो सबसे पहले आप भाजी बनाकर भी खा सकते हैं, इसके कांटे निकाल दें और छोटे-छोटे टुकड़े करके इसको भाजी बना करके भी खा सकते हैं। और पह-, और दूसरा क्या तरीका है दोस्तों, इसके पत्ते को ले आएँ और उसको अच्छे से धुल करके चबा के अगर खा सकते हैं तो ठीक है, नहीं चबा के खा सकते हैं तो इसको पीस करके इसका रस निकाल लें, 20 से 30 एम एल तक बराबर निकाल करके इसका सुबह शाम सेवन करें, तीन, दो, तीन टाइम इसका सेवन करें। दोस्तों यकीन मानिए, जिस दिन आपका हड्डी टूटा है उस दिन का एक्सरा, एक्सरा करवा करके और इसका प्रयोग एक दिन करके और दूसरे दिन आप इसका चेक करा करके एक्सरा में चेक करेंगे तो आपको इसका रिजल्ट मिल जाएगा। बहुत बेहतरीन काम करता है हड्डी को जोड़ने में। और दोस्तों यहाँ तक कि शरीर में जो कट-कट की हड्डी का आवाज़ आता है, गठिया जैसी समस्या है, जोड़ों पे दर्द हो रहा है, आपका जो कार्टिलेज जो होता है ना वो घिस गया है, तो उसको भी यह पूरा करता है। और आपकी जो हड्डी में कट-कट कट-कट की आवाज़ आने लगता है ना, उसको यह ख़त्म कर देता है। और आपके शरीर में कैल्शियम की कमी नहीं होगा, क्योंकि दोस्तों इस पौधे में कैल्शियम भरपूर मात्रा में होता है। तो जैसे मैंने आपको बताया दोस्तों, चोलाई दो तरह का होता है, एक चोलाई होता है देसी चोलाई और एक जंगली चोलाई। तो हड्डी टूटने में अगर जंगली चोलाई का आप इसका रस का निकाल करके सेवन करते हैं तो बहुत अच्छा दुगुना फ़ायदा करता है दोस्तों। और तो इसका बहुत अच्छा फ़ायदा है और साथ साथ दोस्तों इसका भाजी भी बहुत टेस्टी होता है। आप बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। और लोग आज के डेट में गांव घर में जो रहते हैं ना, जिसको आसानी से मिल जाते हैं, इसका बहुत आसानी प्रयोग करते हैं और बहुत फ़ायदेमंद होता है। तो दोस्तों आज हमने बताया जंगली चौलाई के कुछ फ़ायदे के बारे में। उम्मीद करता हूं दोस्तों आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी लाइक ज़रूर कर देना दोस्तों। फिर मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ, एक नई औषधि के साथ। तब तक के लिए दोस्तों आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।